So hello everyone, welcome to the technovimal YouTube channel. I am a fourth year student of Mahatma Phule Krishi Vidyapeeth Rahuri. तो भाई आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं college placement के बारे में। जितने भी B S C A जी और B.Tech Ag के स्टूडेंट हैं, आप सभी का क्या सीन रहता है कॉलेज से प्लेसमेंट का, इसके बारे में आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैंने छोटा सा ROADMAP बनाया है, बहुत सारी चीज़ें मैंने पॉइंट में कवर किया है, तो आपको बारी बारी से चीज़ों को समझाते जाएंगे। तो जितने भी स्टूडेंट हैं ग्रेजुएशन कर रहे हैं, आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ठीक है। क्या क्या Skill रिक्वायरमेंट रहती है, आपकी Profile में क्या क्या चीज़ें ऐड होनी चाहिए, आपको कौन कौन सी चीज़ें सीखनी चाहिए ताकि फोर्थ ईयर के बाद आपको हेल्प करे कहीं पे जॉब करने के लिए। तो ऑन CAMPUS placement क्या होता है, ऑफ CAMPUS placement क्या होता है, आप दोनों तरीके से जॉब कैसे पा सकते हैं, उस चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन निकल के ये आएगा बहुत सारे स्टूडेंट के माइंड में कि भाई अभी तू फाइनल ईयर में है, तू क्यों ये सब चीज़ें बता रहा है, ठीक है, तेरा क्या कितना एक्सपीरियंस है। तो भाई मैं अपना एक्सपीरियंस बता देता हूँ। मैंने मैं आपको पता ही होगा कि जितने भी टॉप के कॉलेजेस होते हैं ऑल इंडिया में, एग्रीकल्चर के खास करके, कॉलेज से प्लेसमेंट नहीं होता है, ना के बराबर होता है। कुछ कॉलेजेस में होता है जो कि प्राइवेट कॉलेजेस, अच्छे कॉलेजेस हैं, कंपनियाज़ हैं, ट्रैक्टर वगैरह की कंपनियां हैं, बुलाते हैं, और जो bsc agriculture के बाद जो कंपनियाज़ हैं उस आती हैं बहुत सारे कॉलेजेस में, ठीक है, बट उतने ले, अच्छे लेवल पे प्लेसमेंट नहीं होता है, ठीक। केवल अगर मान लीजिए तो मैक्सिमम जो टॉप के स्टूडेंट होते हैं, चार पांच स्टूडेंट मैक्सिमम उतने ही प्लेसमेंट पाते हैं, ओके। तो मैं अपनी बात बताता हूँ, मैंने फाइनल ईयर में भी ट्राई किया था, मेरे सी जी पी उतने अच्छा नहीं है, बट मैंने खुद से ट्राई किया था। आ, क्या चीज़ें मैंने अपनाई थी इंटर्नशिप लेने के लिए, जो कि मुझे पेड इंटर्नशिप मिला था, कोविड की वजह से मैं जा नहीं पाया था। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आपको इंटर्नशिप मिल सकता है। अगर आप इंटर्नशिप पा जाते हैं फाइनल ईयर में, तो आप वहाँ से अच्छा करके आप इंटर्नशिप के टाइम पे आप उस कंपनी को खुश कर सकते हैं अपने काम से भाई। तो वहाँ से आपको काम अच्छा लगेगा उनको, तो आपको पीपीओ भी ऑफ़र कर देंगे, प्री प्लेसमेंट ऑफ़र, ठीक है। तो वहाँ से भी जॉब वगैरह पा सकते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे ऑन CAMPUS placement से। तो मैं आपको जूम वगैरह करके दिखाता हूँ, कुछ चीज़ें यहाँ पे कट हो जाएंगे, ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा। तो स्टार्ट करेंगे हम लोग सबसे पहले ऑन CAMPUS placement में। तो इसके लिए आपको सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं भाई, अगर कॉलेज से प्लेसमेंट लेना तो आपको सी जी पी अगर आपको अच्छे से मेंटेन करके रखना पड़ेगा, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, ठीक। तो अगर आपका सी जी पी ए अगर अच्छा खासा है, मान लो एट के एबव है, तो काफ़ी अच्छा माना जाएगा। सारे सेमेस्टर में अगर एट के एबव है तो आपका Profile ठीक ठाक दिखेगी। और अधिकतर जो कॉलेज में आते हैं लोग, वो टॉप के स्टूडेंट को बुलाते हैं, भाई आप इतने क्राइटेरिया भी लगा देते हैं बहुत लोग, भाई इतने इतने के ऊपर वाले बंदे ही आ सकते हैं एग्ज़ाम के लिए। कुछ ऑब्जेक्टिव टेस्ट लेते हैं, उसके बाद इंटरव्यू लेते हैं, दो तीन राउंड होता है। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है तो आप आसानी से प्लेस्ड हो सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद इम्पॉर्टेंट Skill की बात करते हैं।
तो इसमें बहुत सारी चीज़ें याद आती हैं, जैसे आपका कम्युनिकेशन Skill बहुत ही अच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो आप फर्स्ट ईयर से ही एज अ साई बच्चे हैं तो आप ट्राई करिए स्टेज पे जाने के लिए और कुछ चीज़ें सीखने के लिए। आप मिरर के सामने बात कर सकते हैं, इंग्लिश लेक्चर देख सकते हैं, बहुत सारे तरीके हैं अपना कम्युनिकेशन Skill ठीक करने के लिए, ठीक। तो ये सब चीज़ें आप अच्छी कर सकते हैं। सब्जेक्ट का नॉलेज आपको होना चाहिए, जो भी सब्जेक्ट आपने पढ़ा है आपके B.Tech में तो उसका भी नॉलेज आप देख सकते हैं। अब ज़्यादातर एग्रीकल्चर B.Tech की बात करें तो उसमें एफएमपी जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट होता है, ज़्यादातर ट्रैक्टर कंपनियां आती हैं तो Farm machinery पावर का जो भी सब्जेक्ट रहता है उनसे ज़्यादा क्वेश्चन रिलेटेड पूछे जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको कंपनी के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। आप जिस भी कंपनी का इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो उसके बारे में भी थोड़ा बहुत आप जानकारी निकाल सकते हैं, ठीक। ओके, उसके बाद आपको एक्स्ट्रा में कुछ चीज़ें रहती हैं, आपके पास एक्सेल की जो Skill है वो अच्छी होनी चाहिए। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल आपको अच्छे से आना चाहिए। आप कोर्स वगैरह ज्वाइन कर सकते हैं कोर्सेरा पे या फिर यूडेमी का कोर्स लेके। आप यूट्यूब पे बहुत सारे अच्छे अच्छे टीचर हैं जो आपको सिखा सकते हैं, ठीक है। वहाँ से भी आप सीख सकते हैं। एक्सेल बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आप कहीं पे भी जॉब करने जा रहे हैं तो। आपको बेसिक पावर पॉइंट का नॉलेज होना चाहिए, M S Word, M S Office आना ही चाहिए, ठीक है। एक्स्ट्रा में बात करें तो आप ऑटो कैड सीख सकते हैं। अब B.Tech में कुछ सेमेस्टर में आप ऑटो कैड सिखाया जा रहा है बट उतने अच्छे लेवल पे नहीं है, तो आप ऑटो कैड सीख सकते हैं एक्स्ट्रा में आप कुछ कोर्सेज वगैरह ज्वाइन करके। और जो कॉलेज की ट्रेनिंग होती है ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है, खासकर B.Tech एजी वाले स्टूडेंट के लिए। अगर आप ट्रेनिंग काफ़ी अच्छी जगह से करते हैं और मन लगा के करते हैं, ठीक, काफ़ी अच्छी जानकारी वहाँ पे मिलती है। जनरली जो कॉलेज में पढ़ाया जाता है थ्योरेटिकल पोर्शन ही होता है। आपके जो फोर्थ सेमेस्टर के बाद फोर्थ सेम में ट्रेनिंग होती है ट्रैक्टर के लिए, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है सारे स्टूडेंट के लिए। सेम ट्रेनिंग रहती है ट्रैक्टर के लिए। एफएमपी जो सब्जेक्ट होता है आपका, तो उसको अच्छे से करना है। सिक्स सेम के बाद ट्रेनिंग मिलती है, ठीक है। उसके बाद आप जिस भी डिपार्टमेंट रहते हैं, अगर आपको PLACEMENT ही लेना है ट्रैक्टर जैसे कंपनी में, तो आप डिपार्टमेंट जो है, इसके साथ साथ मैं आपको इसके बेनिफिट्स बता देता हूँ। ऑन CAMPUS PLACEMENT में क्या बेनिफिट रहता है अगर आप कॉलेज से PLACEMENT पाते हैं। तो सबसे पहला तो आपको टाइम बच जाता है, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट रहते हैं कॉलेज में, कॉलेज की लाइफ चिल्ड होती है, आराम से भाई सबको उम्मीद रहता है कि भाई चार साल पढ़ाई करेंगे, कॉलेज वाले कहीं ना कहीं से कंपनी वगैरह लेके आएंगे और PLACEMENT हो जाएगा। अब देखो सारे कॉलेज में तो ऐसा रहता नहीं है सीन कि भाई कॉलेज में कंपनी आ ही जाए, और अगर आती है तो आपका समय बचता है और एनर्जी बचती है, आपको ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत नहीं है और ना तो कहीं सर्च करने की ज़रूरत है। ये सब चीज़ें कॉलेज के ऊपर निर्भर रहती हैं। कॉलेज में आती है अपना आप Skill डेवलपमेंट और जो भी चीज़ें सी जी पी वगैरह मेंटेन कर रखिए भाई, आप आसानी से PLACEMENT ले सकते हैं उनका इंटरव्यू देके। और यहाँ पे लिमिटेड कंपटीशन होता है, क्योंकि जो भी आपके बैच के बंदे रहते हैं उतने लोग भी इंटरेस्टेड नहीं रहते हैं प्लेसमेंट के लिए, ठीक है। तो बहुत ही लिमिटेड कंपटीशन रहता है आपके लिए। तो आप साठ और सत्तर के बीच में आप आप देखेंगे तो फिफ्टी परसेंट से कम ही बच्चे रहते हैं जो कि इंटरेस्टेड रहते हैं प्लेसमेंट के लिए। बाकी सब एग्रीकल्चर में खासकर गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करने के लिए आते हैं और बहुत ही कम एफर्ट के थ्रू आप आसानी से जॉब पा सकते हैं। और यहाँ पे आपकी चॉइस रहती है, ठीक है। यहाँ पे आप थोड़ा सा लिमिटेशन मान सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक और पॉइंट रखा है, लिमिटेड ऑप्शन रहता है। आ, जैसे कॉलेज में जो कंपनी आई भालो आप मजबूरी से उनको लेना ही पड़ेगा, चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो, ठीक है। तो वहाँ पे थोड़ा सा आपको लिमिटेशन रहता है। और एक चीज़ रहती है कॉलेज में आपको भाई ये आपके लिंक्डइन Profile वगैरह चेक नहीं करते, बट आपको बना ही लेना है। कोई भी स्टूडेंट आ रहा है कॉलेज में फर्स्ट ईयर में है तो आपको लिंक्डइन Profile बना के ही रखना है। मैं आपको अभी दिखा दूंगा कैसे जॉब वगैरह लेना है लिंक्डइन से और मैंने कैसे वहाँ से इंटर्नशिप के लिए अप्लाई किया था, ठीक है। तो अब चलो मैं आपको लिंक्डइन ही दिखा देता हूँ अपना Profile, उसके बाद ऑफ कैंपस की बात करेंगे, ठीक है। इसमें भी मैंने एक पॉइंट ऐड करके रखा है, लिंक्डइन Profile इज़ मस्ट। तो मैं आपको अपना Profile दिखा देता हूँ लिंक्डइन का। तो ये आ गए हम अपने Profile पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अपने चैनल का मैंने यहाँ पे फ़ोटो डाल के रखा है और यहाँ पे इंट्रोडक्शन देख सकते हैं। मैं उतना प्रो नहीं हूँ इसमें, ठीक है, फिर भी मैंने कुछ बड़े लोगों को देख कर अपना Profile वगैरह बनाया है, ओके। आप अपने बारे में लिख सकते हैं, अबाउट अस के बारे में। तो जिन भी स्टूडेंट को नहीं आ रहा है बनाने तो आप वीडियो देख सकते हैं यूट्यूब पे। आप बहुत ही सिंपल तरीका है इसको लॉगिन वगैरह करने का। यहाँ पे फीचर में आप जो भी चाहे अपना ऐड कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> और भी एक्टिविटीज़ जैसे आप कोई कुछ पोस्ट वगैरह शेयर करते हैं, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। और एक्सपीरियंस आपका मस्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ईयर में जो भी स्टूडेंट आ रहे हैं कोई एक्सपीरियंस नहीं होगा उनके पास, ये तो मामूली सी बात है, सभी के Profile में कोई एक्सपीरियंस नहीं होगा। बट जैसे जैसे आप कोई सर्टिफिकेट पाते हैं और कोई गेम में पार्टिसिपेट करते हैं और भी चीज़ें जो करते हैं, ट्रेनिंग वगैरह कर लेंगे, तो आप अपना सर्टिफिकेट एक्सपीरियंस यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। तो जैसे मैंने अपनी जो वेबसाइट है एग्रो अकेडमी डॉट इन इस पर बनाया था, तो अभी मैं खुद से उस पर कुछ कोर्सेज वगैरह डालने वाला हूँ और कुछ ब्लॉग वगैरह पोस्ट करता हूँ, तो इसलिए मैंने वहाँ पे डाला ही है, ओके। और वीडियो content मैनेजर, मैं अभी एग्रो अकेडमी एग्रीमून के लिए वीडियोस बनाता हूँ उनके चैनल के लिए, तो इसलिए वहाँ पे मैंने डाला एक्सपीरियंस में। और कुछ अपने चैनल के लिए वीडियो बनाता हूँ, इसलिए यहाँ पे यूट्यूबर डाला है मैंने। और मेरा एक पॉडकास्ट है द विमल शो करके, आ, उसका एक्सपीरियंस मैंने यहाँ पे डाला है, पार्ट टाइम के रूप में मैं वो करता हूँ। और समर इंटर्न मैंने किया था फोर सिक्स एम के बाद ऑनलाइन ट्रेनिंग हुई थी हमारी कॉलेज से ही, तो उसका मैंने यहाँ पे एक्सपीरियंस ऐड किया है, ठीक है। और एजुकेशन आप ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, आपने बारहवीं दसवीं कहाँ की है तो वो सब ज़रूरी नहीं है, आप केवल ग्रेजुएशन का बता सकते हैं यहाँ पे। अगर आप ज्वाइनिंग करते हैं तो आप डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं भाई इतनी ज्वाइनिंग हुई है, इतने में कंप्लीट हो गई हमारी ग्रेजुएशन। अगर आप एन सी सी वगैरह लेते हैं तो उसका एक्सपीरियंस यहाँ पे डाल सकते हैं।
और आपके जो Skill हैं, आपके टॉप के Skill है वो डालने हैं आपको, उसी के हिसाब से आपको जॉब रिकमेंडेशन आते हैं मैक्सिमम, ठीक है। ये सब हो गई Profile की बात। अब आपको बताते हैं आपको जॉब कैसे लेना है। अपना एफएमपी लेने का सोचिए, वहाँ से आपको आसानी से प्लेसमेंट पा सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए आपका सीजीपीए अच्छा नहीं है, बट आपने Profile वगैरह बहुत ही अच्छी बिल्ड की हुई है फोर्थ ईयर तक जाते जाते, तो मैं आपको बताता हूँ कैसे जॉब लेना है। तो मान लो जॉइंट डियर कंपनी हम यहाँ पे सर्च करते हैं, ठीक है, यहाँ पे आ गए, सॉरी, ओके। तो इसके Profile में जाना है, जॉइंट डियर कंपनी, ये सब पेज रहता है कंपनी का, आपको एम्प्लॉय दिख जाएंगे। और सबसे बेस्ट तरीका है किसी भी एचआर से कांटेक्ट करने का, ठीक है। आपके कांटेक्ट में जितने लोग भी होंगे, काम कर रहे होंगे यहाँ पे, वो दिख जाएंगे। और आपको अगर एचआर का नंबर निकालना है, कौन फाउंडर है, कौन सीईओ है, उसके बारे में जानना है, तो अबाउट के पेज में जा सकते हैं। और पीपल में सर्च करेंगे तो आपको वहाँ पे लोग मिल जाएंगे, भाई ये लोग, ये फाउंडर हैं, ये सीईओ हैं, फ़ोटो के साथ। आप उनको डायरेक्टली कनेक्शन भेज सकते हैं, ठीक है। देखो प्रोसेस प्रोसेस एक्सीलेंस, यहाँ पे आप डायरेक्टली उनको कनेक्ट कर सकते हैं। अगर वो कनेक्ट किए तो आपको अच्छा है। तो यहाँ ये आपका एक तरीके से जो बड़े बड़े लोग होते हैं उनका फेसबुक माना जाता है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा कोई फालतू चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी। जितने अच्छे कनेक्शन आप बनाएंगे उतना आपका फ़ायदा रहेगा, अच्छे अच्छे पोस्ट देखने को मिलेंगे। तो अगर जॉब की बात करते हैं, जॉब वाले सेक्शन में जाएंगे, हर एक कंपनी को सर्च करना है, उसके जॉब वाले सेक्शन में जाना है, आपको यहाँ पे सारे जॉब्स दिख जाएंगे। अब देखो बहुत सारे लोग ये बोलेंगे, बहुत सारे कंपनी को ज़रूरत होती है सॉफ्टवेयर डेवलप कर डेवलपर की और कंटेंट मैनेजर की, बहुत सारी चीज़ ज़रूरत पड़ती है, ना कि केवल एग्रीकल्चर के लिए और मार्केटिंग के लिए, ठीक है। तो उसका भी Skill आपके पास है, या तो पाइथन का कोडिंग वगैरह का Skill है आपके पास, तो आप इन सब कंपनी में अप्लाई कर सकते हैं। बट शर्त ये रहता है कि अगर आप एग्रीकल्चर से आते हैं, इन सब चीज़ों के लिए अप्लाई करते हैं, तो कंपटीशन आपके लिए बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि कंप्यूटर साइंस के बच्चे पढ़े हुए हैं, उनको हायर करना ईजी रहेगा उनके लिए भाई, क्योंकि वो लोग फर्स्ट ईयर से पढ़ाई किए हैं अपना कॉलेज से ही, तो उनको ज़्यादा एक्सपीरियंस रहता है, नॉलेज रहता है। तो अगर आप इन सभी जॉब में इंटरेस्टेड हैं मार्केटिंग रिप्रेजेंटेटिव के लिए, तो आप यहाँ से डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। ये रिस्पांस उनके ऊपर है भाई, आपका Profile अच्छा होगा तो वो सेलेक्ट करेंगे, वरना नहीं करेंगे। तो ऐसे आपको ट्राई करते रहना है। जैसे और भी कंपनी हो गई आपकी, एक एग्रो स्टार करके कंपनी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसमें अगर आपको इंटर्नशिप वगैरह लेना है, आपने नाम सुना होगा, तो अगर जॉब वाले सेक्शन में आपको जाके दिखाते हैं, हम्म, ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको मैनेजर पीपल प्रैक्टिस, यहाँ पे इनको मैनेजर की ज़रूरत है। तो कुछ एक्सपीरियंस वगैरह भी लगता है और कुछ जॉब फ्रेशर के लिए भी रहते हैं, ठीक है। कैटेगरी मैनेजर हार्डवेयर के लिए, मैनेजर ग्रोथ मार्केटिंग के लिए। अभी दो दिन पहले इन्होंने, एक वीक पहले ये जॉब इन्होंने निकाला है। तो डायरेक्टली जाके उनके Profile पे जॉब वाले सेक्शन पे आप देख सकते हैं और डायरेक्टली यहाँ से आप उनके एचआर को कांटेक्ट कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एग्रोवेब भी बहुत फेमस कंपनी है एग्रीकल्चर में, आप इनके जॉब वाले सेक्शन में जाके दिखा देते हैं आपको। हम्म, जैसे इनको सॉफ्टवेयर डेवलपर की ज़रूरत है, तो अगर आपके पास कोडिंग वगैरह की Skill होगा तो आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। थोड़े से फैमिलियर रहेंगे इन सब चीज़ों से तो आपको सीखने को मिलेगा। और Profile बनाना बहुत ही मस्ट, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। फर्स्ट ईयर में आइए, कोई भी स्टूडेंट है अपना, आज ही जाइए लिंक्डइन पे Profile बनाइए अपना और बड़े-बड़े लोगों से कनेक्शन अपना मतलब कांटेक्ट करिए, ठीक है। तो मैंने जो ट्रैक्टर जंक्शन में उनको अप्लाई किया था, मैं आपको दिखा देता हूँ। ट्रैक्टर जंक्शन में मैंने अप्लाई किया था इंटर्नशिप के लिए, तो इन्होंने मेल किया था मुझे, मैंने अपना जो है रेज्यूमे वगैरह बना के भेजा था। सॉरी ये क्या खुल गया, ओके ये रहा, ठीक है। तो इनके एचआर जो हैं शायद मेरे कांटेक्ट में हैं एक लोग, उनसे मैंने बात किया था और आ, उन्होंने मेल किया था, मेल दिया था मुझे कि भाई एचआर का मेल है, आप इनसे बात कर लीजिए, ठीक है। तो आप कंपनी के बारे में सब कुछ जान सकते हैं यहाँ पे, और पीपल में सर्च करेंगे तो आपको वहाँ के जो भी लोग हैं, बड़े-बड़े लोग, मैनेजर वगैरह, उनसे आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखते हैं शिवानी गुप्ता जो हैं को फाउंडर सी पी ओ हैं ट्रैक्टर जंक्शन डॉट कॉम के लिए, और regional business head of tractor junction. तो बहुत सारे लोग आपको आसानी से मिल जाएंगे, उनको कनेक्शन भेज के आप डायरेक्टली उनको मेल कर सकते हैं। मेल आईडी यहाँ पे दी रहती है, या इनको डायरेक्टली यहाँ पे रेज्यूमे सेंड कर सकते हैं। और रेज्यूमे बिल्ड करना भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप फर्स्ट ईयर से ही उतने एक्सपीरियंस नहीं रहते, तो फोर्थ ईयर में जाते जाते जो भी सर्टिफिकेट आपका एक्सपीरियंस बढ़ते जाएंगे, आप रेज्यूमे अपना लिखते जाइए और उसको बिल्ड करते जाइए, ठीक है। तो ये हो गया आपको आ, मैंने बता दिया कैसे लिंक्डइन वगैरह पे जॉब वगैरह सर्च करना है। तो अब मैं आपको आ, इसके कुछ चीज़ें बता देता हूँ। आपको थोड़ा बहुत और प्रैक्टिकल नॉलेज होना चाहिए अगर आप ऑफ कैंपस से ले रहे हैं जॉब या अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। रेज्यूमे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपका रेज्यूमे बहुत तगड़ा होगा तब जाके आप दूसरे स्टूडेंट से कंपेयर में अच्छा कर पाएंगे वहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आपको Skill रिक्वायरमेंट में कुछ चीज़ें बता देते हैं। तो इसमें यार जॉब की लिमिट नहीं रहती है, इसलिए आपकी इसको Skill की भी लिमिट नहीं होनी चाहिए।
आप जितना हो सके उतना नॉलेज लीजिए। आप जिस भी फील्ड में इंटरेस्टेड हैं वहाँ से चीज़ें सीखिए, कोर्स ज्वाइन करिए, उस चीज़ को सीखिए। तो ये बहुत ही अच्छा मौका है आपके लिए सभी चीज़ों को सीखने के लिए। और आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, इंग्लिश पे आप काम कमांड रखिए अपना। और जो आपकी कम्युनिकेशन Skill है, आप इंटरव्यू कैसे फेस करते हैं, उन सब चीज़ें आपको आना चाहिए। और आपकी रिज्यूमे है, जो सीवी है, आप बहुत तगड़ा उसको बनाइए, ठीक है। आप जितना अच्छा एक्सपीरियंस लेंगे चीज़ों की, उतना अच्छा रिज्यूमे आपका बिल्ड होता रहेगा। उसके बाद उसके बाद आपको कुछ बेनिफिट्स बता देते हैं। इसमें अगर आप ऑफ कैंपस से प्लेसमेंट पाते हैं तो इसमें लिए आपको सेल्फ सेटिस्फेक्शन मिलता है। आप जिस भी Skill में रिक्वायरमेंट है, जहाँ पे आप जॉब पाना चाहते हैं, वहाँ के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पे आप इंटर्नशिप पा सकते हैं। तो आपको ज़्यादा ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी भाई मैं तो इससे बहुत हट के जॉब पा गया या फिर मुझे यहाँ पे ज़रूरत ही नहीं था फिर भी आ गया। तो आपने जो चीज़ें आपके अंदर है उसके अकॉर्डिंग आप जॉब यहाँ से ले सकते हैं और एक्सपोज़र पा सकते हैं भाई वहाँ पे। और जो भी आप इंटर्नशिप अच्छी जगह से पाते हैं अपने अपने रिज्यूमे के बेस पे, तो आपको स्टाइपन वगैरह मिल जाता है। कुछ चीज़ें ट्रेनिंग के टाइम पे ही पैसे वगैरह मिल जाते हैं, पेड इंटर्नशिप वगैरह, ठीक है। एग्रीकल्चर में बहुत ही मुश्किल है, बट आप कोशिश करेंगे तो आप पा सकते हैं, ओके। और डाइवर्स ऑप्शन है आपके लिए, एक ही ऑप्शन नहीं है आपके लिए, बहुत सारे ऑप्शन खुले रहते हैं जॉब के लिए और अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। तो अभी ये सब बेनिफिट में मैंने इसलिए रखा है क्योंकि जो भी बंदा ऑफ कैंपस के लिए अप्लाई करता है, तो चाहे आप एग्रीकल्चर से हों, चाहे आप किसी भी बैकग्राउंड से हों, ठीक है, आप सभी के लिए क्या रिक्वायरमेंट रहता है कि मेन चीज़ें हैं आपके पास एक Skill होनी चाहिए बहुत ही तगड़ी, आप उसके मास्टर होने चाहिए। अगर आप उसमें मास्टर बन गए तो आपको जॉब लेने से कोई नहीं रोक सकता। आप अपने मर्ज़ी से जिस भी कंपनी में चाहे आप वहाँ पे जॉब कर सकते हैं, अगर आप अपना Profile जो है बहुत ही अच्छे से बिल्ड किए हैं तब जाके बता रहा हूँ मैं। और अगर आप तो ये था चीज़ें जो मैंने आपको समझाने के लिए लिखी थी। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। और तो मुझे जहाँ तक लगा था कि भाई ये सब चीज़ें आपके लिए होनी चाहिए तो मैंने आप समझाई। अगर कोई चीज़ें छूट गई हैं भाई तो कमेंट में बता सकते हो, या फिर आपके आइडिया कोई मन में है तो बता सकते हो, ठीक है। तो ये था वीडियो आपके लिए college placement के बारे में, ऑन कैंपस ऑफ कैंपस दोनों के लिए। तो thanks for watching this video. अगर आपको और भी वीडियो वगैरह मनी वगैरह देखने हैं, अगर कॉलेज में रह के पैसे कैसे कमाएँ, क्योंकि कॉलेज में बहुत टाइम रहता है एग्रीकल्चर वालों के लिए, तो वहाँ पे आप अच्छी खासी Profile बिल्ड कर सकते हैं और एक्स्ट्रा में बहुत सारे काम कर सकते हैं जहाँ से आप पैसे अर्न कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को वीडियो देखना चाहते हैं आप कमेंट में हमें बता सकते हैं, कोशिश करेंगे उन सभी चीज़ों के बारे में वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो thanks for watching this video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।